नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Railway NTPC और Railway Group D के एग्जाम डेट के सच्चाई के बारे में कि आखिर एग्जाम कब तक हो सकता है, कितना लेट और हो सकता है, एग्जाम में कितना समय अभी बचा हुआ है, अब आगे आपको क्या करना चाहिए, सभी कुछ को इस वीडियो में हम बात करेंगे। कौन-कौन से एग्जाम पे आपको अभी ध्यान देना चाहिए, Railway के जैसे कितने एग्जाम अभी आपके सामने आने वाले हैं, सभी कुछ के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो का अंत तक आप देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपका एग्जाम डेट क्या हो सकता है। तो देखिए, यूट्यूब पे आपको काफ़ी वीडियो देखने को मिल रहा है और जितने भी वीडियो आपको देखने को मिल रहे हैं सभी व्यू कमाने के लिए वीडियो देखने को मिल रहा है, सभी व्यू कमाना चाहते हैं और आपके सामने कुछ भी एग्जाम डेटे ला के रख देते हैं। कभी बोला जाता है कि जनवरी में एग्जाम होगा, कभी बोला जाता है फरवरी में एग्जाम होगा। जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता नहीं है तब तक किसी को भी नहीं पता है कि एग्जाम डेट कब, एग्जाम कब तक कराया जा सकता है, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे Railway का खुद ही जो सिस्टम है वो सही से नहीं चल पा रहा है, तो एग्जाम के बारे में अभी कुछ कहा ही नहीं जा सकता है, ठीक है ना। तो एग्जाम डेट जब तक ये ऑफिशियल ना आ जाए, ऑफिशियल नहीं आ जाए तब तक आप किसी के भी बात पे विश्वास नहीं कीजिए। आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, क्योंकि आप लोग को पता है जो GK का सिलेबस है वो काफी ज्यादा लंबा है, ठीक है। एग्जाम डेट के नाम पे मैं आप लोग को बोलूंगा कि बेवकूफ बना जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिए कि GK का जो सिलेबस है वो काफी लंबा है, GK को लूसेंट बुक से ही पांच बार आप स्टडी कर लीजिए, ठीक है। लूसेंट से आपका पूरा GK एक साथ कवर हो जाएगा। फिर साइंस को अलग से आप कवर कीजिए, यूथ पब्लिकेशन के बुक से आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है, वहां से तैयार कीजिए। और साथ में करंट अफेयर को भी तैयार कीजिए, कोई भी ईयरली मैगजीन आप ले लीजिए, उससे करंट अफेयर को तैयार कीजिए, क्योंकि ये GK का 40 नंबर आपका सिलेक्शन पक्का करवाएगा, ठीक है ना। तो अभी इस वक्त एग्जाम डेट का वेट, वेट मत कीजिए, क्योंकि अगर एग्जाम लेट हो रहा है तो आपको कहीं ना कहीं तैयारी करने का टाइम मिल गया और भी, और GK को आप बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में जो मुश्किल काम होगा वो GK को अच्छा करना। GK में अगर 40 नंबर का एग्जाम हो रहा है तो आपको 32 नंबर लाने का सोचना ही चाहिए। अगर 32 नंबर आ गया तो आपको अच्छा से अच्छा पोस्ट मिल सकता है, ठीक है। आप ये नंबर सोचिए कि 32 कैसे आएगा। अगला पॉइंट है कि कौन-कौन सा एग्जाम होगा, कौन-कौन सा एग्जाम होगा। तो देखिए Railway NTPC और group D के सिमिलर जो एग्जाम होगा SSC cgl। अब बोलेंगे कि SSC cgl में तो इंग्लिश आता है, तो मैं आप लोग को बोलूंगा कि आप लोग इंग्लिश नहीं देखिए, आप लोग क्या देखिए, फॉर्म को तो फिल कीजिए, सौ सौ रुपया का फॉर्म होता है तो फॉर्म को तो फिल कीजिए। उसमें देखिए मैथ्स आप लोग को कॉमन मिल जाएगा, तो मैथ्स NTPC वाला ही मैथ्स देखिए अच्छे से। उसके बाद रीजनिंग देखिए, रीजनिंग भी आप कर सकते हैं, रीजनिंग इसका भी आसान होता है। उसके बाद GK आप लोग ये तीन सेक्शन को आप अच्छे से अभी ध्यान दीजिए, ठीक है, जब तक Railway का डेट नहीं आता है।
तो ये तीन सेक्शन को आप ध्यान दीजिएगा तो आप लोग का एसएससी का ये जो एग्जाम है ये भी कवर हो जाएगा, क्योंकि इन सभी का एग्जाम जो है ना वो लगभग एक जैसे है। अब देखिए जैसे ssc cgl का जो एग्जाम आने, नोटिफिकेशन आने वाला है वो दिसंबर में आने वाला है, 21 दिसंबर को आने वाला है और इसका एग्जाम होगा मई के मंथ में इसका एग्जाम होगा, ठीक है। एलडीसी का, chsl का एग्जाम होगा, लोअर डिवीजन क्लर्क वाला, नोटिफिकेशन आ चुका है और इसका एग्जाम होगा अप्रैल में। इसका एग्जाम कब होगा? अप्रैल 2021 में इसका एग्जाम होगा। उसके बाद एसएससी mts का एग्जाम फरवरी में इसका नोटिफिकेशन आएगा शायद, जनवरी फरवरी में, और इसका एग्जाम डेट मुझे पता नहीं, बट इसका भी कैलेंडर आ चुका है कि कब इसका एग्जाम होगा, ठीक है। तो एसएससी के ये तीन इंपॉर्टेंट फॉर्म आने वाले हैं, तो ये सब भी जॉब इंपॉर्टेंट है। जब तक Railway नहीं आ रहा है तब तक इनके तैयारी को भी अगर आप करते हैं, इन सब एग्जाम पे भी फोकस करते हैं, क्योंकि Railway के सिमिलर एग्जाम पैटर्न है इसका, केवल इंग्लिश आपको अलग से आ जाता है, तो इंग्लिश आप बाद में भी कीजिए, इंग्लिश का तैयारी मैं भी करवा दूंगा, बट इन तीनों सेक्शन को आप इतना अच्छा कर लीजिए कि Railway एसएससी सब जगह काम आ जाए, ठीक है। क्योंकि, क्योंकि अगर आपके पास अभी टाइम है तो आप अदर एग्जाम पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए, Railway NTPC पे तो आप लोग कर ही रहे हैं, ठीक है, उसी को दूसरे जगह आप लोग कॉन्सेंट्रेट कीजिए, उसी नॉलेज को दूसरे जगह आप लोग यूज कीजिए, दूसरे एग्जाम में आप लोग यूज कीजिए, ठीक है। तो एसएससी का एग्जाम हो गया, बिहार यूपी में लोकपाल का, लेखपाल का वैकेंसी आने वाला है, उसके बाद वीडियो का वैकेंसी आने वाला है, तो यूपी में भी अच्छे अच्छे वैकेंसी आने वाले हैं। तो अदर वैकेंसी जो जो Railway के जैसे सिमिलर पैटर्न पे है उनके लिए आप तैयार कीजिए, अपने आप को अच्छा कीजिए। अगर जब Railway का भी एग्जाम डेट आ जाता है तो वो तैयारी आपका वेस्ट नहीं जाएगा, उस तैयारी को आप Railway के एग्जाम में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। लूसेंट बुक को लीजिए, लूसेंट बुक को ही आप लोग एक हाईलाइटर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट को हाईलाइट कीजिए और उसी बुक को 5 बार आप लोग स्टडी कर लीजिए, 10 बार स्टडी कर लीजिए। किसी भी चीज को याद नहीं किया जाता है, किसी भी चीज को बार बार पढ़िएगा ना तो क्या होता है वो अपने आप दिमाग में आपके बैठ जाएगा, ठीक है। वीडियो भी मैं बनाता हूँ लूसेंट का, लूसेंट के बुक पे, आप उसे चाहे तो देख सकते हैं या खुद से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं ज्यादा कुछ नहीं देखता हूँ, मैं क्या करता हूँ लूसेंट बुक को लेता हूँ, उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है को हाईलाइट किया मैंने और उसी के थ्रू आप लोग को पढ़ा देता हूँ एक कहानी के माध्यम से, ठीक है। तो वो काम आप लोग भी कर सकते हैं। एक ही बुक को अगर आप बार बार करते हैं तो वो कम से कम GK वाला पोर्शन तो आपका तैयार होगा। करंट अफेयर के लिए मैगजीन ले लीजिए, घटना, घटना चक्र का मैगजीन आता है, परीक्षा मंथन का मैगजीन आता है, आता है, प्रतियोगिता दर्पण आता है, अलग अलग आते हैं। तो किसी भी मैगजीन को फॉलो कीजिए, एक साल का मैगजीन लीजिए, उसको उससे करंट अफेयर तैयार करना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि आपको पता है कि एग्जाम जो होने वाला है बहुत जल्द होने वाला है, ठीक है। एग्जाम तो होने वाला है बहुत जल्द, क्योंकि 15 तारीख से अगर बोला गया तो देखिएगा 100% 15 तारीख से मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड का एग्जाम स्टार्ट होने ही वाला है, ठीक है। उसमें कोई भी लेट नहीं होगा, 23 तारीख को खत्म हो जाएगा। उसके, उसके हो सकता है कि मैं आप लोग को प्रेडिक्शन यहां करके नहीं दूंगा, पर बहुत जल्द आपको एग्जाम देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो बहुत कम टाइम बचा हुआ है, इस समय में आप अदर एग्जाम पे ध्यान दीजिए और वो तैयारी आपका Railway NTPC में भी काम आने वाला है। अब बात करते हैं मॉक टेस्ट आपको लेना चाहिए या नहीं। मॉक टेस्ट आप लीजिए, बट ऐसा मॉक टेस्ट लीजिए जिसमें एसएससी का भी मॉक टेस्ट आ जाए और Railway का भी मॉक टेस्ट आ जाए। जैसे ग्रेड अप का एसएससी और Railway के लिए एक पैक आता है, उसको ले लीजिए, उसको लेना चाहते हैं तो बैंकर अड्डा का उतना अच्छा नहीं होता, बट उसके GK और करंट अफेयर के क्वेश्चन मुझे अच्छे लगते हैं बैंकर अड्डा के। मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन उतना दम नहीं होता उसमें, उतना पावरफुल क्वेश्चन नहीं होता है, पर ग्रेड अप का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का कलेक्शन ज्यादा मिल जाएगा। तो ग्रेड अप का टेस्ट सीरीज मुझे बैंकर अड्डा से ज्यादा अच्छा लगता है। टेक्स्ट बुक भी ले सकते हैं, सस्ता मिलता है, बट कोई एक टेस्ट सीरीज पहले लीजिए, उसको खत्म कीजिए। मॉक टेस्ट आपको डेली बनाना चाहिए, डेली नहीं बना पा रहे हैं तो आप अल्टरनेट बना सकते हैं। सप्ताह में तीन दिन आप मॉक टेस्ट कम से कम बनाइए, ठीक है। मॉक टेस्ट से आपको पता चलता है कि आप कितना नॉलेज आपको है, कितना स्कोर कर पा रहे हैं, ठीक है। तो मॉक टेस्ट आप लोग को तीन दिन तो देना ही चाहिए सप्ताह में। किसी भी कोर्स को परचेज नहीं कीजिए, उसके जगह पे आप अच्छे अच्छे बुक ले लीजिए, जो भी मार्केट में अच्छे बुक आ रहे हैं। जैसे अभी मैंने देखा कि पहले तो मैंने लिया घटना चक्र का बुक, घटना चक्र से ज़्यादा अच्छा मुझे लगा यूथ पब्लिकेशन का बुक। क्यों अच्छा लगा? क्योंकि यूथ पब्लिकेशन में लेटेस्ट क्वेश्चन दिए हैं, घटना चक्र में क्या है, पुराने क्वेश्चन दिए हैं। तो अगर आपको जल्दी तैयारी करना है तो आप नए क्वेश्चन को देखिए कि टीसीएस कैसा क्वेश्चन पूछता है, उससे आपको पता चलेगा कि आपको पढ़ना कितना है, ठीक है। क्योंकि सिलेबस तो बहुत ज़्यादा है, सब चीज़ तो हम देख नहीं सकते हैं, तो आपको प्रॉपर बुक आपके पास होना चाहिए जिससे आप तैयार कर सके, ठीक है ना। तो प्लेटफॉर्म का भी सेट मैंने लिया हुआ है तो वो भी अच्छा लगा मुझे, उससे भी आप चाहे तो सेट बना सकते हैं ऑफलाइन बैठ के, ठीक है। तो करने को काफी कुछ है, सिर्फ ये टेंशन नहीं लीजिए कि एग्जाम कब होगा, एग्जाम जब होना होगा तो हो जाएगा, बहुत जल्द आपको एग्जाम देखने को मिलने वाला है। बस से आप लोग अपने GK वाले सेक्शन पे ज्यादा ध्यान दीजिए और जो आपका मैथ्स रीजनिंग में जो कमजोर सेक्शन है उस पर ज्यादा आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है ना। इसके अलावा किसी का कोई डाउट होगा एग्जाम से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा या किसी और टॉपिक पर आप लोग को वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.